गर्मा गर्म क्यों आ रहा है ना मुंह में पानी देख के? आपको क्या लगा ये मैंने मार्केट से मंगवाया है? तो नहीं, ये मैंने घर पे बनाया है। रेस्टोरेंट या फूड कोर्ट से कहीं ज़्यादा टेस्टी, हाइजीनिक और फटाफट से बनने वाला ये yummy सा Chilli Paneer, जिसे आप भी अपने घर में बहुत ही आसानी से और फटाफट बना सकते हैं। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं।
हेलो जी, मैं हूँ वंदना, स्वागत है आपका Khati Mithi Kitchen में। अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, बेल का बटन भी दबा दीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
Chilli Paneer बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक मोटा टुकड़ा अदरक का और 10 से 12 कलियाँ लहसुन को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। साथ ही मैंने दो हरी मिर्चों को भी चॉप कर लिया है। और साथ ही हमें कुछ सब्जियां चाहिए, जैसे हरी शिमला मिर्च, लाल शिमला मिर्च, पीली शिमला मिर्च और दो से तीन बड़े प्याज। तो सबसे पहले हम इनको काट लेंगे। काटना कैसे है चलो इसको देखते हैं। तो काटने के लिए सबसे पहले एक शिमला मिर्च ले लीजिए। शिमला मिर्च का ऊपर का वाला हिस्सा आप कट कर लीजिए और जो अंदर के बीज हैं उनको हम निकाल देंगे, क्योंकि इसमें बीज की हमें ज़रूरत नहीं है। इसी तरह से हम लाल शिमला मिर्च और हरी शिमला मिर्च के भी अंदर से बीज हम निकाल लेंगे। और जो ऊपर से हमने टॉप को कट किया था उसका भी ग्रीन वाला पार्ट को निकाल के फेंक देंगे और जो साइड वाला पार्ट है उसको हम यूज़ कर लेंगे। ग्रीन शिमला मिर्च को मैंने पहले से ही कट करके रखा है, बीज में बीज निकाल के रखा है। तो चलिए अब इसको हम देखते हैं कि काटना कैसे है। तो आप शिमला मिर्च को इस तरह से आपको स्क्वेयर के अंदर इनको कट करना है। आप जैसा देख रहे हैं सेम इसी तरीके से मोटे-मोटे पीस ही स्क्वेयर के अंदर आपको कट करने हैं। और इसी तरह से हम प्याज को भी पहले चार भागों में कट करेंगे और उसकी एक एक लेयर को इस तरह से हम निकाल लेंगे। इसको हमें बारीक चॉप बिल्कुल नहीं करना है। जैसा आप देख रहे हैं इसी तरह से प्याज की एक एक लेयर को हम अलग कर लेंगे। अब Chilli Paneer बन रहा है तो Chilli Paneer में पनीर तो जाएगा ही, तो इसके लिए मैंने लिया है आधा किलो पनीर और इसको इस तरह से मोटा मोटा मैंने स्क्वायर में कट कर लिया है। सेम इसी तरीके से आपको इसको कट करना है। Chilli Paneer बनाने के लिए हमें सबसे पहले पनीर को फ्राई करना है। तो फ्राई करने के लिए एक मिक्सचर तैयार कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने लिया है एक बाउल और उसमें मैंने डाला है दो चम्मच कॉर्न स्टार्च और एक चम्मच मैंने डाला है इसमें मैदा और साथ ही मैंने डाला है आधी चम्मच नमक। अगर आपके पास कॉर्न स्टार्च नहीं है तो आप अरारोट का यूज़ भी कर सकते हैं और अगर दोनों नहीं है तो आप मैदे का भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही मैंने डाले हैं आधी चम्मच लाल मिर्च और आधी चम्मच हल्दी और अब इसको हम मिक्स कर लेंगे। पनीर की कोटिंग का मिक्सचर रेडी है। अब सारे पनीर को एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इस पनीर में जो हमने मिक्सचर तैयार किया है वो सारा मिक्सचर इसमें थोड़ा-थोड़ा करके डाल देंगे और इसको हम मिक्स कर लेंगे। मिक्सचर को पनीर में मिक्स करने के लिए बहुत ही हल्के हाथों से एक स्पून की सहायता से ऊपर नीचे करते हुए मिक्स कर लिए और बाकी जो बचा हुआ मिक्सचर है उसे भी हम डाल देंगे। और इस तरह से जैसे आप देख रहे हैं वीडियो में टॉस करते हुए सारे मिक्सचर को हम इसमें कोट कर लेंगे। ऐसे टॉस करने से सारा जो मिक्सचर है वो पनीर में अच्छे से कोट हो जाएगा।
जैसा कि आप देख रहे हैं, सारा मिक्सचर सारे पनीर में अच्छे से कोट हो गया है। चलिए अब हम फ्राई करते हैं। तो फ्राई करने के लिए मैंने एक कढ़ाई लिया है। कढ़ाई में मैंने तेल डाला है। तेल को हम पहले अच्छे से गर्म कर लेंगे। मैं फ्राई करने के लिए यहाँ सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास रिफाइंड ऑयल है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। अब जो हमने पनीर को कोट किया था, एक एक करके सारे पनीर के क्यूब्स को इस तेल में डाल देंगे। लेकिन पनीर के क्यूब्स डालने से पहले ये देख लें कि तेल बहुत अच्छे से गर्म हो। पनीर डालने के बाद आप फ्लेम को मीडियम कर दीजिए और अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लीजिए। इनको फ्राई होने में सिर्फ एक मिनट ही लगेगा। एक मिनट के बाद ये गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, गोल्डन ब्राउन और बहुत ही क्रिस्पी हो गए हैं। बस अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम गैस की फ्लेम को तेज़ कर देंगे और बाकी बचे हुए जो पनीर के क्यूब्स हैं उनको भी गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। पनीर फ्राई करने के बाद जो एक्स्ट्रा तेल है उसे मैंने एक बाउल में निकाल लिया है और इसी कढ़ाई में दो से तीन चम्मच तेल मैंने रख लिया है। अब इसी तेल में हम डालेंगे अदरक और लहसुन और हरी मिर्च जो हमने कद्दूकस कर रखा था उसको हम डाल देंगे और अच्छे से कुछ सेकंड के लिए हम सोटे कर लेंगे। अदरक लहसुन को भुनने के बाद जो हमने सब्जियों को काट के रखा है, प्याज शिमला मिर्च को काटा है, उसको हम इसमें डाल देंगे। यहाँ पे गैस आप मीडियम टू हाई रखिए और इसको एक मिनट के लिए भून लीजिए। सब्जियों को यहाँ पे हमने पकाना नहीं है, इसमें हल्का कच्चापन रहे इतना हमें इसको भुनना है। सिर्फ एक मिनट इसको फ्राई करना काफ़ी है। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और आधी चम्मच रेड चिली पाउडर और इनको भी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही हमने जो पनीर फ्राई करके रखा है उसको भी हम डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस स्टेज पर गैस की फ्लेम को स्लो कर दीजिए और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच डार्क सोया सॉस और एक चम्मच विनेगर और साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ शेजवान सॉस और टोमेटो सॉस, या टोमेटो केचप आपके पास है तो वो भी इसमें आप डाल सकते हैं। अगर आपके पास शेजवान सॉस नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, ये टोटली ऑप्शनल है। सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक गिलास पानी और एक बाउल में थोड़ा सा पानी लेकर के उसमें दो चम्मच कॉर्न स्टार्च का इसमें डाल देंगे, या अरारोट है तो आप अरारोट भी इसमें डाल सकते हैं। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम डाल देंगे। कॉर्न स्टार्च डालने से जो हमने पानी डाला है वो थिक हो जाएगा और बहुत ही अच्छी बढ़िया ग्रेवी बनके तैयार होएगी। अगर आपको ग्रेवी वाला चिली पनीर चाहिए तो पानी थोड़ा सा और ऐड कर दीजिए और जितना गाढ़ा आपने इसको पकाना है उतना आप उसको पका लीजिए। इस स्टेज पर गैस को फुल कर दीजिए और फुल गैस पर ही इसको अच्छे से पका लीजिए। मैं ड्राई चिली पनीर बना रही हूँ तो इसलिए मैंने इसका पानी पूरा अच्छे से सुखा दिया है। और लास्ट में मैंने इसमें डाला है ओरिगेनो। अगर आपके पास ओरिगेनो है या कोई हर्ब आपके पास है, जब हम पिज़्ज़ा खाते हैं तो पिज़्ज़ा के साथ हमें ओरिगेनो के सैशे मिलते हैं, तो आप वो भी इसमें डाल सकते हैं।
तो बस इसको अच्छे से पका लीजिए और जितना आपको ड्राई करना है उतना कर लीजिए। बस चिल्ली पनीर बनके तैयार है, करते हैं इसकी प्लेटिंग। अगर आप इस तरह से चिल्ली पनीर को एक बार बनाएंगे तो मेरी गारंटी है कि हर दूसरे दिन आपको इसकी डिमांड मिलेगी। तो आप इस तरह से चिल्ली पनीर ज़रूर बनाएं, ये बनाना बहुत ही आसान है और इसे बनाने में 10 से 15 मिनट ही लगते हैं। और लास्ट में हम इसे गार्निश करेंगे ग्रीन अनियन के साथ, यानी हरा प्याज जो होता है उसके साथ हम इसको गार्निश करेंगे। आप इसको किसके साथ खाना पसंद करेंगे आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। मुझे तो ये ऐसे ही स्नैक्स की तरह ही खाना बहुत पसंद है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलिए और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिए।